हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे आप अपने PF account को ट्रांसफ़र कर सकते हैं, यानी एक अकाउंट से दूसरे में उसका सारा फंड ट्रांसफ़र कर सकते हैं। चलिए देखते हैं इस वीडियो में, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि हम किसी कंपनी में काम करते हैं, उस कंपनी को छोड़ देते हैं, फिर दूसरी कंपनी में काम करते हैं, तो हमारा यूएएन नंबर तो वही रहता है, लेकिन हमारी मेंबर आईडी जो है वो अलग हो जाती है। तो ऐसे में आपको अपने पिछले कंपनी का पैसा जो करेंट कंपनी जिसमें आप काम करें उसमें जो आपका PF account है, अगर आप उसमें लाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको one member one EPF account के लिए आवेदन करना होता है और ये आप अपने घर बैठे मोबाइल से कर सकते हैं और ट्रांसफ़र भी हो जाता है ईजिली। तो चलिए यहाँ पर देखते हैं कि कैसे आप इसको ट्रांसफ़र कर सकते हैं। पूरा प्रोसेस लाइव इसमें मैं ट्रांसफ़र करके आपको दिखाऊंगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले आपको आ जाना है इसकी वेबसाइट पे यूनिफाइड पोर्टल का, जिसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आइए और यहाँ पर आप पहले डेस्कटॉप साइट कर लीजिए, यानी कि अगर आप मोबाइल में करें तो आप इसको डेस्कटॉप मोड में कर लीजिए। उसके बाद लॉगिन कर लीजिए। लॉगिन करने के बाद यहाँ पर आप चाहें तो व्यू में जाकर पासबुक पे क्लिक करके आप अपने मेंबर आईडी देख सकते हैं कि कितने मेंबर आईडी आपके पास है। तो हमारे पास इस केस में दो है, तो चलिए हम इसको ट्रांसफ़र करके देखते हैं। तो ट्रांसफ़र करने के लिए आपको इस तरह के पेज पे आ जाएंगे। जब आप लॉगिन करेंगे तो इस तरह का पेज आपके सामने ओपन हो जाएगा। देखिए मैं आपको कुछ ज़रूरी बातें भी बता रहा हूँ कि ये जो ट्रांसफ़र होता है, यदि आपका कंपनी सेम है, मान लीजिए कि आप एक ही कंपनी के दो अलग-अलग जगह पे काम किए हैं, तो उस एरिया के हिसाब से आपका मेंबर आईडी अलग-अलग हो जाता है। तो ऐसे में आप इजीली ट्रांसफ़र कर सकते हैं, लेकिन आपके कंपनी अलग-अलग है तो भी ट्रांसफ़र हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए, जैसे मैंने one member one EPF account पे क्लिक किया, ऑनलाइन सर्विसेज पे क्लिक करना होता है, उसके बाद one member one EPF account पे क्लिक करना होता है, जिसे उस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपके सामने कुछ इन्फॉर्मेशन देखने को मिल रहा होगा, आपका नाम, आपके एम्प्लॉयर जो है उसका नेम आपको देखने को मिल रहा होगा। तो ये आपका करेंट एम्प्लॉयर, यानी कि जो आपका करेंट एम्प्लॉयर है उसका मेंबर आईडी, ये सभी चीज़ें आपको देखने को मिल रहा होगा। यहाँ पर कंपनी का एड्रेस वगैरह ये चीज़ें आपको देखने को मिलेगा करेंट एम्प्लॉयर का, जिसमें आप फिलहाल काम करें। मान लीजिए कि आपने काम छोड़ भी दिया है तो जो आपका लेटेस्ट वाला रहेगा, यानी जो जिस कंपनी में आपने सबसे बाद में काम किया होगा वो अकाउंट आपको यहाँ पर शो करेगा। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि ये जो शो कर रहा है। तो चलिए अब मैं आपको बता देता हूँ कि कैसे आपको ये one member one EPF account के लिए आवेदन करना है। तो देखिए सबसे नीचे अगर आप आएंगे तो आपको अपना यूएएन नंबर डालने के लिए बोला जा रहा है। सबसे नीचे आप देखिए यूएएन नंबर आपको यहाँ पर इंटर करना है और गेट डिटेल्स पे आपको क्लिक करना है। तो चलिए यहाँ पर हम अपना यूएएन नंबर डालते हैं और उसके बाद गेट डिटेल्स पे क्लिक करते हैं। तो यहाँ पर देखिए यूएएन नंबर डालने के बाद गेट डिटेल्स पे आपको क्लिक करना है। ये मैं वॉइस ओवर कर रहा हूँ, बाद में वीडियो मैंने पहले रिकॉर्ड किया था इसलिए थोड़ा सा आगे पीछे हो सकता है। तो देखिए यहाँ पर आपको यूएएन नंबर डालना है। तो मैंने अपना यूएएन नंबर डाला, गेट डिटेल्स पे क्लिक किया। तो यहाँ पर आपको दो कंपनी दिख रही, तो आपको लास्ट यानी कि सेकंड वाला आपको सिलेक्ट करना है। यानी यहाँ पर देखिए प्रेजेंट एम्प्लॉयर आपको सिलेक्ट करना है, यानी कहाँ पे वेरीफाई करवाना चाहते हैं तो प्रेजेंट एम्प्लॉयर। जी हाँ, क्योंकि प्रेजेंट एम्प्लॉयर सेलेक्ट करने का आपको फ़ायदा मिलेगा।
और यहाँ पर आपको मेंबर आईडी सेलेक्ट करना है, डिलीट पे क्लिक नहीं करना है, ये बात ध्यान दीजिए, डिलीट पे क्लिक नहीं करना है। मेंबर आईडी सेलेक्ट करने के बाद रिक्वेस्ट ओटीपी पे क्लिक करना है। रिक्वेस्ट ओटीपी पे जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके नंबर पे एक ओटीपी सेंड कर दिया जाएगा। प्रेजेंट एम्प्लॉयर मैंने यहाँ पर सेलेक्ट करने के लिए आपको बोला क्योंकि इससे ये होगा कि मान लीजिए कि आप उस कंपनी में काम करें तो आपको वेरीफाई करवाने में आसान होगा, क्योंकि ये कंपनी के एंड से एक बार वेरीफाई किया जाता है। वैसे नॉर्मली मैंने दो अकाउंट में किया और दोनों में सक्सेसफुली हो जाता है, एक दो दिन के अंदर ही आपका जो अकाउंट है ये ट्रांसफ़र हो जाएगा। कैसे स्टेटस चेक करना है वो भी आपको बताएंगे। तो ओटीपी जो आपके नंबर पे भेजा जाएगा, यानी कि ये जो पुराना वाला कंपनी है उसका भी मेंबर आईडी, ये सभी चीज़ें आप उसका एड्रेस वगैरह देख सकते हैं, date of joining, date of exit, ये सब चीज़ें आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर जो हमारे पास ओटीपी आ चुका है तो हम यहाँ पर ओटीपी इंटर करेंगे और ओटीपी आपको उसी नंबर पे जाएगा जो आपके आधार कार्ड से लिंक होगा। इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो जो हमारे पास ओटीपी आ गया है उसको हम यहाँ पर इंटर करते हैं और उसके बाद सबमिट पे क्लिक करेंगे। तो चलिए यहाँ पर ओटीपी हम इंटर कर देते हैं। <clears throat> देखिए यहाँ पर जो होता है कि आप इसमें ओटीपी इंटर करें और सबमिट पे क्लिक करेंगे तो ये प्रोसेसिंग हो रहा है। प्रोसेसिंग होने के बाद यहाँ पर थोड़ा सा वेट करते हैं और शायद ये प्रोसेसिंग नहीं हुआ क्योंकि ओटीपी जो है मैंने गलत इंटर कर दिया था, फिर से हमें इंटर करना होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये जो है, नहीं सॉरी, यहाँ पर प्रोसेसिंग हो गया, ओटीपी बिल्कुल सही है तो प्रोसेसिंग हो चुका है। और उसके बाद यहाँ पर देखिए फॉर्म आप एक्नॉलेजमेंट रिसिप्ट डाउनलोड कर सकते हैं, नहीं तो आप ऑनलाइन सर्विसेज में जाकर ट्रैक क्लेम स्टेटस पे क्लिक करेंगे, जैसा कि मैं आपको दिखा रहा हूँ। तो उसमें आपको दिखाएगा कि ये जो क्लेम है आपने अभी किया है one member one EPF account के लिए, ये आपको देखने को मिलेगा। जैसे कि आप देखिए जो है सक्सेसफुली सबमिट हो गया है। अब ट्रैक क्लेम स्टेटस पे क्लिक करेंगे तो जो भी आपने पहले क्लेम किया होगा, जैसे कि पैसा वगैरह निकाले होंगे तो वो सब दिखेगा और उसके नीचे आपको जो प्रोसेस वाला दिखेगा। यहाँ पर अभी देखिए पेंडिंग एट प्रेजेंट एम्प्लॉयर, यानी कि अभी प्रेजेंट एम्प्लॉयर के पास जाएगा, उसके बाद वो इसको वेरीफाई कर देगा। तो यहाँ से आप अपने जो one member one EPF account का जो ट्रांसफ़र है उसका स्टेटस चेक कर सकते हैं। तो इस तरह से आप किसी का भी अपना जो है अकाउंट को ट्रांसफ़र कर सकते हैं, सारे मेंबर आईडी को एक में उसका पैसा को ला सकते हैं और विड्रॉ भी कर सकते हैं। तो ये काफ़ी आसान हो जाता है। देखिए अब बात करते हैं कि अगर आपको कोई भी क्वेश्चन या कोई भी प्रॉब्लम आ रहा हो तो आप लोग हमें नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि आप लोग के कमेंट का रिप्लाई दिया जाए। तो चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।